नमस्कार दोस्तों, आप सभी को students life के यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। मैं रोशन राज आप सभी के सामने एक नए वैकेंसी के बारे में बताने वाला हूँ। यह जो जॉब है दोस्तों, उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा निकाली गई है। यदि आप सरकारी नौकरी चाहते हैं तो यह जॉब आपके लिए है। इसकी जो जानकारी होगी दोस्तों, हम धीरे धीरे एक एक कर जानकारी लेंगे। इसमें किस प्रकार से इसका जो फॉर्म है वह भराएगा, कब तक इसका आखिरी डेट है और कितना फीस लगेगा और इसका जो प्रोसेस क्या क्या है उसके बारे में हम सब जानकारी लेंगे। यहाँ आप देख रहे होंगे हमारे फ्रेंड्स, UPPCL JE भर्ती 2020, मतलब उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा पीसीएल जेई भर्ती निकाले गए दोस्तों 2020 में। यूपीपीसीएल में जूनियर इंजीनियर की बम्पर वैकेंसी के लिए आवेदन शुरू हो चुका है। 28 दिसंबर आवेदन की आखिरी तारीख है। मतलब कि दोस्तों की ये UPPCL JE का जो वैकेंसी है उसका आवेदन शुरू हो चुका है और यह है जो 28 दिसंबर का इसका आखिरी डेट है। यह है दोस्तों, यह खबर हिंदुस्तान से लिया गया है, हिंदुस्तान में यह खबर आया है, ठीक है। तो यदि आप इस वैकेंसी के लिए तैयार हैं तो आप इस वैकेंसी को ज़रूर डालें, जिससे कि आप सरकारी नौकरी कर सकें। यदि आप इस वैकेंसी को डालने में पीछे रह जाते हैं दोस्तों तो कहीं ना कहीं यह वैकेंसी आपके हाथ से छूट सकती है। यहाँ पे हम सब देख रहे हैं Uttar Pradesh power corporation UPPCL में ट्रेनी जूनियर इंजीनियर के पदों पर बम्पर वैकेंसी निकली है। कुल पदों 212 है, ठीक है। इच्छुक उम्मीदवार यूपी एनर्जी डॉट इन पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। मतलब दोस्तों कि यदि आप इस वैकेंसी को भरना चाहते हैं तो आप भर सकते हैं। यूपी एनर्जी डॉट इन पर जाइए और वहाँ पे क्लिक कीजिए और इस फॉर्म को क्या कर दीजिए, अप्लाई कीजिए। टोटल जो वैकेंसी निकाले गए दोस्तों वह है 212 वैकेंसी निकाली गई है। इस भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया 4 दिसंबर से शुरू हो चुकी है। मतलब कि यह जो पर, इस जो फॉर्म का अप्लाई डेट था वह 4 दिसंबर से क्या हो चुका है, शुरू हो चुका है और इसका जो आखिरी डेट है वह है 28 दिसंबर तक, ठीक है। तो आपके पास समय अभी है अच्छा खासा, लेकिन समय बहुत कम है, जल्दी से भर दीजिए, जिससे कि सर्वर कभी-कभी स्लो होने का डर है, उससे आप क्या हो सके, निजात पा सके। यहाँ पे एग्जाम डेट के बारे में बताया गया हमारे फ्रेंड्स, भर्ती के लिए परीक्षा फरवरी में आयोजित की जाएगी। मतलब इस एग्ज़ाम का यह जो फॉर्म अप्लाई हो रहा है इसका एग्ज़ाम फरवरी महीना में लिया जाएगा आपका 2021 में। फरवरी महीना 2021 में आपको क्या किया जाएगा, लिया जाएगा, ठीक है। यहाँ पे पदों का विवरण दिया गया है।
इलेक्ट्रिक ट्रेनी जूनियर इंजीनियर के लिए कुल पद एक सौ इक्यानवे है। Electronics communication trainee junior engineer के लिए 21 है। टोटल मिलाकर 212 पद है। योग्यता के लिए हम बात करें हमारे friends, trainee junior engineer electrical electrical engineer में तीन वर्ष से डिप्लोमा होना क्या है, आपको रहना जरूरी है। उसके बाद कह रहा है ट्रेनी जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रॉनिक्स अथवा टेलीकम्युनिकेशन इलेक्ट्रॉनिक्स अथवा टेलीकम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में भी तीन वर्षीय डिप्लोमा होना बहुत ज़रूरी है, अन्यथा आप इस फॉर्म को नहीं भर सकेंगे। उसके बाद कह रहा है डिस्टेंस लर्निंग से डिप्लोमा पाने वाले उम्मीदवार इस भर्ती के योग्य नहीं होंगे। मतलब जिन्होंने भी डिस्टेंस लर्निंग से डिप्लोमा किया है वह उम्मीदवार इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हैं। यदि हम बात करें हमारे फ्रेंड्स आयु की, तो इसकी जो आयु है 18 से 40 वर्ष के जो उम्मीदवार हैं इस फॉर्म को भर सकते हैं। आयु की जो गणना होगी दोस्तों वह 1 जनवरी 2020 से किया जाएगा। इसमें दोस्तों यूपी के एससी, एसटी और ओबीसी को अधिकतम आयु सीमा में पाँच वर्ष की छूट दी जा सकती है। सिर्फ यूपी के लिए बोल रहा है दोस्तों, अदर स्टेट के लिए नहीं बोल रहा है। दिव्यांग वर्ग को पंद्रह वर्ष की छूट दी जाएगी, वो भी सिर्फ यूपी के लिए, बाकी अन्य राज्यों के लिए जनरल है, ठीक है। यह जो सैलरी होगा दोस्तों आपका सातवां वेतन के अनुसार होगा, मतलब चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये के आसपास, ठीक है। चयन प्रक्रिया की यदि हम बात करें हमारे फ्रेंड्स, तो चयन प्रक्रिया चयन कंप्यूटर बेस्ड सीबीटी से होगा, मतलब कि इसका जो एग्जाम होगा दोस्तों कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, मतलब सीबीटी से इसका एग्जाम लिया जाएगा, ठीक है। सीबीटी से कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट इसका एग्जाम होगा। जो परीक्षा का जो सेंटर रहेगा हमारे फ्रेंड्स वह है आपका वाराणसी रहेगा, गोरखपुर, लखनऊ, कानपुर, बरेली, गाजियाबाद, नोएडा या ग्रेटर नोएडा अथवा मेरठ में हो सकता है, ठीक है। यदि टोटल मार्क्स की बात करें हमारे फ्रेंड्स, तो टोटल मार्क्स आपका 200 मार्क्स का एग्जाम होगा, जिसके लिए आपको तीन घंटे का समय दिया जाएगा। टोटल प्रश्नों की यदि हम बात करें हमारे फ्रेंड्स, तो 200 प्रश्न टोटल होंगे, जिसमें से आपको 150 प्रश्न डिप्लोमा लेवल इंजीनियरिंग सिलेबस से होंगे, ठीक है। डेढ़ सौ प्रश्न, 150 प्रश्न डिप्लोमा लेवल इंजीनियरिंग सिलेबस से होंगे और बाकी के जो प्रश्न होंगे वह जनरल अवेयरनेस होंगे, जिसमें बताया गया है 20 रीजनिंग के प्रश्न, 20 रीजनिंग के प्रश्न और 10 हिंदी के प्रश्न होंगे, ठीक है। इस बात को आप अच्छी तरह से नोट कर लीजिए। इसमें zero point two five, zero point दो पाँच मार्क की निगेटिव मार्किंग भी आपकी होगी, ठीक है।
यदि हम बात करें हमारे फ्रेंड्स आवेदन फीस की, तो यूपी के आरक्षित ईडब्ल्यूएस और ओबीसी को एक हज़ार रुपया लगेगा फॉर्म अप्लाई करते समय। यदि दिव्यांगजन की बात करेंगे तो यह दस रुपया लिया जाएगा। यूपी के एससी एसटी वर्ग के लिए सात सौ रुपया रखा गया है। उत्तर प्रदेश को छोड़कर, साफ साफ शब्दों में लिखा है दोस्तों, उत्तर प्रदेश को छोड़कर अन्य राज्यों के उम्मीदवार चाहे किसी भी वर्ग हो उनको एक हज़ार रुपया लगेगा। यह वीडियो आप सभी कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। यदि आप इसी प्रकार के न्यूज़ देखना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा लीजिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद एवं शुभकामनाएं।